बड़े शहर की चमचमाती सड़कों और ऊंची इमारतों के बीच एक खूबसूरत अपार्टमेंट में एक नई बहू आई थी। उसका नाम स्नेहा था, जो पेशे से एक नर्स थी। स्नेहा का विवाह एक डॉक्टर परिवार में हुआ था। उसके पति रोहित एक सर्जन थे। स्नेहा ने अपने प्रोफेशन और परिवार दोनों को संभालने का वादा किया था। स्नेहा के घर में प्रवेश करने के बाद उसकी सास सुनीता ने उसका स्वागत किया।
बेटी, इस घर में तुम्हारा स्वागत है। हमें खुशी है कि तुम हमारे परिवार का हिस्सा बनी हो।
धन्यवाद माँ, मैं भी इसी परिवार का हिस्सा बनकर बहुत खुश हूँ।
बहू, हम लोग काफी अच्छे ख्यालों के हैं। हम बहू को बहू नहीं बल्कि बेटी मानते हैं। और तुम भी इतनी पढ़ी लिखी हो तो ये मत समझना कि तुम्हें हम हर बात पर दबाएंगे और तुम्हारी कोई बात नहीं मानी जाएगी। अरे तुम अब इस घर का हिस्सा हो, तुम भी उतने ही मायने रखती हो जितने बाकी सब मायने रखते हैं। इसलिए तुझे जो मन हो तू बेझिझक बोल सकती है।
सच कहूँ तो माँ, मुझे भी पहले बहुत घबराहट हो रही थी, क्योंकि ससुराल तो ससुराल ही होता है ना। मुझे ऐसा लग रहा था कि मुझे ससुराल में काफ़ी दिक्कतें आएंगी, क्या पता मुझसे कोई गलती ना हो जाए। लेकिन अभी आपसे बात हुई ना तो मेरा सारा डर दूर हो गया है। मुझे समझ आ गया है कि ये मेरा ससुराल नहीं बल्कि मेरा घर है। और आप चिंता मत कीजिए, मैं अपने ससुराल को वैसे ही संभालूंगी जैसे अब तक कि मैं अपने घर को संभालती आई हूँ। और प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ दोनों साथ में अच्छे से हैंडल भी करूँगी।
बिल्कुल बहू, मुझे तुझ पर पूरा विश्वास है कि तू सब कुछ अच्छे से संभाल लेगी। और अगर कहीं कोई गलती हो भी जाए तो मैं हूं ना तुझे संभालने के लिए। तू चिंता मत कर, हम तेरे साथ हैं। अरे गलतियां भी तो गलतियां सुधारने के लिए ही की जाती है। और वैसे भी ससुराल की लाइफ पहले जैसे थोड़ी ना होती है, काफी कुछ बदलाव आ जाता है, भले ही ये लोग माने या ना माने। मैं भी इस घर में बहू बनकर आई थी, मुझे भी काफी डर लग रहा था, लेकिन धीरे धीरे सब नॉर्मल हो ही गया।
Thank you माँ, मुझे इतना कंफर्टेबल फील कराने के लिए और मेरी तरफ से इतना सब कुछ सोचने के लिए।
स्नेहा ने जल्द ही समझ लिया कि उसकी सास बहुत अच्छी रसोईया है और वो इस घर की रसोई की प्रमुख है। स्नेहा ने अपनी नर्सिंग शिफ्ट्स के बीच अपने परिवार के लिए समय निकालने की कोशिश की। एक दिन उसकी सास ने उससे कहा।
बहू, आजकल काफी ज्यादा काम होगा ना? मुझे पता है कि बाहर काम करना कितना मुश्किल होता है और फिर घर भी संभालना।
जी माँ जी, मुश्किल तो है, लेकिन मैं संभालने की कोशिश कर रही हूँ। अगर मुझसे कोई गलती हो गई ना तो मुझे माफ़ कर देना माँ जी। वैसे आप यहाँ क्यों हो? कुछ काम था आपको? कोई काम है तो बताइए ना, मैं अभी काम कर देती हूँ, बाकी सब काम बाद में हो जाएंगे। बताइए।
बेटी, मैं जानती हूँ कि तुम काम में बहुत व्यस्त रहती हो, लेकिन अगर तुम्हें समय मिले तो रसोई में भी थोड़ी मदद कर देना।
जी माँ जी, मुझे रसोई में काम करना बहुत अच्छा लगता है। मैं अपनी ड्यूटी के बाद आपकी मदद ज़रूर कर दूंगी।
मैं तुझे यहाँ काम करवाने के इरादे से नहीं लाई थी, लेकिन मैं भी तो यही चाहती हूँ ना कि मेरी बहू अगर आई है तो घर में मेरे साथ कुछ काम में हाथ बटा दे। वैसे तो सब कुछ मैं अकेले ही कर सकती हूँ, लेकिन अब मेरी इतनी उम्र नहीं रही है और मुझे भी थोड़ी मदद की ज़रूरत रहती है ना, इसलिए बस मैं तुझसे मदद मांग रही हूँ।
माँ जी, आप समझ क्यों नहीं रही हो? मैंने कुछ बोला थोड़ी ना है। मैं तो खुद बोल रही हूँ कि मुझे काम करना अच्छा लगता है और मैं पूरी कोशिश भी तो कर रही हूँ ना कि अच्छे से काम संभालूँ, और ये सब तो मैं बोल ही रही हूँ और सब संभाल भी लूँगी।
सुनीता को अपने पुराने दोस्त की शादी में जाना था और वो स्नेहा से कहती है,
बेटी, मुझे कुछ दिनों के लिए बाहर जाना है, क्या तुम इस दौरान रसोई संभाल लोगी?
जी माँ जी, आप बेफिक्र होकर जाइए, मैं सब संभाल लूँगी।
स्नेहा ने रसोई की जिम्मेदारी अपने हाथों में लेने का तय कर लिया और वो अपने काम और रसोई दोनों को अच्छे से संभालने के लिए एक लिस्ट बनाने लगी।
सबसे पहले मुझे ये निश्चित करना होगा कि अभी आवश्यक सामग्री उपलब्ध है या नहीं। उसके बाद मैं एक योजना बनाऊंगी कि किस दिन क्या पकाना है।
पहले दिन स्नेहा ने नाश्ते के लिए पोहा और चाय बनाने का निर्णय लिया। उसने अपनी सासू माँ की रेसिपी बुक से पोहा बनाने की विधि सीखी और उसे अपने अंदाज में बनाया।
वाह स्नेहा, तुमने पोहा बहुत अच्छा बनाया है।
धन्यवाद रोहित, मैं कोशिश कर रही हूँ कि माँ की तरफ से सब कुछ बनाऊँ।
स्नेहा ने अपनी सास की रेसिपी बुक से और भी कई सारी रेसिपी सीखनी शुरू कर दी। उसने एक बार एक नई डिश बनाने की सोची जो उसने अपने नर्सिंग हॉस्टल में सीखी थी, पनीर बटर मसाला।
माँ, आज मैं पनीर बटर मसाला बना रही हूँ। ये एक नई रेसिपी है जो मैंने हॉस्टल से सीखी है।
बहुत अच्छा बेटी, मैं देखना चाहूंगी कि तुम कैसे बनाती हो।
स्नेहा अलग अलग प्रकार की दालें, सब्जी और मसाले का इस्तेमाल करती। उसने अपने पति और सास को भी नए नए स्वाद चखाए।
स्नेहा, तुम्हें पता है तुम्हारे खाने में ना बहुत अच्छा स्वाद होता है। हम तो तुम्हारे हाथों का खाना खाने के लिए ना कितना भी इंतजार कर सकते हैं।
हाँ स्नेहा, तुमने तो हमारी रसोई में नई जान डाल दी है।
एक दिन स्नेहा को अस्पताल में इमरजेंसी में बुलाया गया। उसे अपनी शिफ्ट बढ़ानी पड़ी और घर आने में देर हो गई। घर पहुंचकर उसने देखा कि उसकी सास ने खाना बना लिया था।
बेटी, मैं समझती हूँ कि तुम्हारा काम कितना महत्वपूर्ण है। तुम जब भी काम से थक जाओ मुझे बता देना, मैं सब संभाल लूंगी।
धन्यवाद माँ, आपका ये समर्थन मेरे लिए बहुत मायने रखता है।
कुछ समय बाद स्नेहा ने अपने पति के जन्मदिन पर एक विशेष आयोजन करने का निर्णय लिया। उसने पूरी तरह से नई डिशेस बनाई और घर को सजाया।
रोहित, आज तुम्हारा दिन है, मैं तुम्हारे लिए कुछ खास बनाती हूँ।
स्नेहा, तुम्हारे प्यार और देखभाल के लिए दिल से तुम्हारा धन्यवाद। तुमने मेरा दिन बहुत अच्छा बना दिया आज का।
स्नेहा, तुमने साबित कर दिया कि एक नर्स और बहू दोनों के रूप में तुम सर्वश्रेष्ठ हो। हमें तुम पर गर्व है।
तुमने मेरे पूरे जीवन में खुशियां ही खुशियां भर दी है।
स्नेहा की रसोई में एक जादू सा फैल गया था। हर डिश में एक नया स्वाद और एक नया अनुभव था। उसके पकाए खाने का स्वाद सभी को बहुत पसंद आया।
मैं खुश हूँ कि अपने परिवार को खुश रख रही हूँ और अपने प्रोफेशन को भी अच्छे से निभा रही हूँ।
स्नेहा की रसोई में हर दिन कुछ नया बनता था। उसे अपनी सास की पुरानी रेसिपीज और अपनी नई रेसिपीज को मिलाकर एक नई किताब लिखने का निर्णय किया।
माँ, मैं हमारी रसोई की कहानी और रेसिपी को एक किताब में संजो के रखना चाहती हूँ।
ये बहुत अच्छा विचार है बेटी, इससे हमारी विरासत हमेशा जीवित रहेगी।
स्नेहा ने अपनी रसोई की किताब लिखनी शुरू की और अपनी रसोई की kahaniyan और रेसिपीज को लिखकर एक पुस्तक का रूप दिया। ये किताब केवल रेसिपीज का संग्रह थी, बल्कि स्नेहा के संघर्ष और सफलता की भी कहानी थी।
मैं चाहती हूँ कि हमारी रसोई की कहानी और हमारे अनुभव को हमारी आने वाली पीढ़ियाँ पढ़ें।
स्नेहा की किताब का आयोजन हुआ। उसमें शहर के जाने माने लोग शामिल हुए। स्नेहा की मेहनत और उसकी रसोई की kahaniyan सबके दिल को छू गई।
तुम्हारी ये किताब बहुत लोगों के लिए ना प्रेरणा बनेगी। मुझे तुम पर गर्व है।
स्नेहा, तुमने हमारे परिवार का नाम रोशन किया है बेटा।
मेरी यह यात्रा आसान नहीं थी, लेकिन मेरे परिवार के समर्थन और मेरी मेहनत ने इसे संभव बना दिया।
बहू, एक गृहिणी के लिए रसोई संभालना और घर का काम संभालना बहुत आसान है, लेकिन घर के साथ साथ रसोई के साथ साथ अपने भविष्य पर भी ध्यान देना बहुत ज़्यादा कठिन है, क्योंकि उसके कंधे पर जिम्मेदारियां बहुत हो जाती है। और इन सभी जिम्मेदारियों के साथ साथ तूने ये सब बहुत ही अच्छे से संभाला है और हमारा इतना नाम रोशन किया। मुझे तुझ पर बहुत गर्व है बेटा।
स्नेहा की किताब को बहुत सराहना मिली और वो एक सफल लेखिका बन गई। उसने अपने प्रोफेशन और परिवार दोनों को अच्छे से निभाया। उसकी रसोई की कहानी और रेसिपी सबके दिल को भा गई। उसने मेहनत और समर्पण से ये साबित कर दिया कि अगर हम अपने दिल की सुने और पूरी मेहनत करें तो कोई भी सपना साकार हो सकता है।
मेरे लिए रसोई केवल खाना पकाने की जगह नहीं है, ये मेरे दिल की आवाज़ है।
स्नेहा, तुमने ये साबित कर दिया कि एक नारी अपने हर कर्तव्य को अच्छे से निभा सकती है।
स्नेहा, तुम्हारी मेहनत ने और समर्पण ने हमारे जीवन को खूबसूरत बना दिया है।
मैं हमेशा अपने परिवार की खुशी और सफलता के लिए काम करती रहूंगी।
स्नेहा ने अपने जीवन में भी संतुलन बनाए रखा। उसने अपने परिवार, प्रोफेशन और शौक को अच्छी तरह से संभाला। उसकी कहानी हर व्यक्ति को प्रेरणा देती है जो अपने जीवन में संतुलन बनाने की कोशिश करते हैं। स्नेहा के परिवार ने उसकी सफलता का जश्न मनाया। उसके सास ससुर और पति ने उसकी मेहनत और समर्पण को सराहा। स्नेहा ने अपने परिवार को हमेशा खुश रखने का वादा किया।
अंबर एक बहुत ही सुंदर और प्यारी लड़की थी। उसे हमेशा से ही सूट सलवार और उसके साथ सुंदर सुंदर दुपट्टे ओढ़ना बहुत ही पसंद था। वो जहाँ भी जाती सब उसकी ड्रेसिंग सेंस की खूब तारीफ करते।
उसके परिवार में उसकी माँ जीतो और पिता गुरनाम सिंह थे। ऐसे ही एक दिन अंबर बाजार से घर आ रही होती है और उसके पास से ललित नाम का एक बहुत ही हैंडसम लड़का गुजर रहा होता है और दोनों की आपस में टक्कर हो जाती है।
ओए होए, पता नहीं आंखें हैं या बटन, इतना बड़ा रोड है पर नहीं, मोढे नाल मोढा मार के तुरना जरूरी है।
अरे सॉरी सॉरी, माफ करना, मैं थोड़ा जल्दी में था।
दोनों वहां से जाने लगते हैं, लेकिन अंबर का ललित की घड़ी में दुपट्टा फंस जाता है और वो उसके दुपट्टे के साथ बढ़ने लगता है।
आए आए आए, अरे अरे रुको रुको, मेरा दुपट्टा।
अरे ये क्या हो गया?
ललित जैसे ही अंबर का दुपट्टा अपनी घड़ी से निकालने लगता है तो वो दुपट्टा फट जाता है, जिसे देखकर अंबर को बहुत तेज गुस्सा आता है।
हाय, ये की कर दिता, मेरा शिफॉन दा इन्ना महंगा दुपट्टा फाड़ दिता।
सॉरी, मैं आपको नया ला दूंगा। लगता है आपका दुपट्टा काफी सस्ता था, तभी जरा सा दम लगते ही फट गया।
हेलो, आपको पता भी है, अमृतसर से लाती हूँ मैं अपने दुपट्टे, एक से बढ़कर एक क्वालिटी के।
अंबर गुस्से में बड़बड़ाती हुई वहां से चली जाती है। कुछ वक्त यूं ही बीत जाता है। ऐसे ही एक दिन ललित अपने बचपन के दोस्त शेखर की शादी में जाता है, जहां उसे बहुत ही प्यारे से रेड सूट और फुलकारी लिए अंबर नजर आती है और वो भी वहां अपनी बचपन की दोस्त निम्मो की शादी में आई थी। ललित उसके पास जाता है और कहता है।
हाय मिस दुपट्टा,
तुसी इत्थे? तुसी ओही हो ना जिसने मेरा दुपट्टा फाड़िया सी? इत्थे की कर रहे हो?
आपका पीछा कर रहा हूँ जी।
बेशरम होने दे नाल नाल बदतमीज भी हो।
ओ मैडम, आप जानती क्या है मेरे बारे में? मैं एक बहुत ही शरीफ इंसान हूँ और एक अच्छी फैमिली से बिलोंग करता हूँ। यहाँ अपने दोस्त की शादी में आया हूँ, समझ गई? मुझे बस तुम यहाँ नजर आई तो इसलिए तुमसे अपने किए के लिए माफी मांगने आ गया, पर ये मेरी गलती थी। तुम जैसी लड़कियाँ पता नहीं अपने आप को समझती क्या हो।
ललित वहां से गुस्से में चला जाता है। अंबर को उसकी कही बातों के लिए अपनी गलती का एहसास होता है और अंबर ललित से अपने ऐसे बर्ताव के लिए माफी मांगती है।
I am sorry, मैनू माफ कर दियो, मैं गुस्से विच पता नहीं तुहानू की की कह दिता।
It's okay, कोई बात नहीं। मैं जानता हूँ कि एक लड़की के लिए उसका दुपट्टा कितना कीमती होता है, और ख़ासकर कि आपके जैसी खूबसूरत सोनी कुड़ी के लिए।
दोनों एक दूसरे से पूरी शादी में खूब सारी बातें करते हैं और बातों ही बातों में दोनों नंबर एक्सचेंज कर लेते हैं। ऐसे ही समय बीतता जाता है।
वो दोनों बहुत ही अच्छे दोस्त बन जाते हैं और गुजरती वक्त के साथ वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और एक दिन अपने प्यार का इजहार कर शादी करने का फैसला लेते हैं। अंबर और ललित अपने इस फैसले के बारे में अपने अपने घर वालों को बताते हैं। दोनों के घर वाले आपस में बात करके उनका रिश्ता पक्का कर देते हैं और कुछ ही दिनों बाद बड़ी धूमधाम से उन दोनों की शादी हो जाती है। अंबर अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारियां बहुत ही अच्छे से संभाल लेती है। उसकी सास देवयानी आए दिन उसे उसके पहनावे को लेकर कुछ ना कुछ कहती ही रहती थी। ऐसे ही एक दिन
बहू, अरे बहू, कहाँ मर गई सुबह सुबह?
हाँ जी मम्मी जी।
अंबर वहां पर पंजाबी सूट सलवार और दुपट्टा पहनकर टिप टॉप रेडी होकर आ जाती है।
अरे ओ महारानी, कहाँ जा रही है बंठन के?
किते भी नहीं जा रही, बस मेरा दिल कीता ता मैं रेडी हो गई।
अरे खुद को तो चमका लिया, अब घर कौन चमकाएगा?
ओहो मम्मी जी, ठंड रखो, हुने कर दिन्नी आ सारा काम। शू शटैक।
पता नहीं ललित को भी क्या पसंद आ गया तुझ में, सारा दिन बस खुद को संवारने में लगी रहती है।
मम्मी जी झूठ ते ना ही कहो हुन तुसी, समझ गए? ओ वैसे भी कहंदे आ ना, साड़े ना रीस कर, और मैं तो ऐसे ही बंठन कर रहूंगी।
अरे तुझे शर्म तो आती नहीं है अपनी सास के आगे जुबान चलाते हुए।
ओहो सच गल बोलिया सी।
दफा हो जा और जा जाके काम कर। और हाँ, ये सूट पहनना बंद कर दे और चुपचाप साड़ी पहन। हमारे घर की बहुएं सूट नहीं पहनती।
जी कभी भी नहीं, मैं तो डेली सूट ही पाऊंगी, साड़ी दा थान कौन लपेटे।
अरे तू मेरी बात को मानेगी या नहीं?
कोई जायज गल होए ता मन भी लवा।
इतना कहकर अंबर वहां से चली जाती है। वक्त बीतता जाता है। अंबर और उसकी सास का पहनावे को लेकर और घर के काम को लेकर झगड़ा बढ़ता ही रहता है। ऐसे ही एक दिन अंबर बाजार से नया सूट लाती है और उसकी सास उसे परेशान करने के लिए चुपके से वो दुपट्टा उसके कमरे से ले जाती है और छत पर जाकर उस दुपट्टे पर पापड़ सुखा देती है। शाम को जब अंबर छत पर जाती है तो वो अपने दुपट्टे पर पापड़ सूखते हुए देखकर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाती है। वो गुस्से में तिलमिलाती हुई अपनी सास के पास जाती है।
मम्मी जी ये सब की है? तुसी मेरे नवे दुपट्टे ते पापड़ सुखा दिते।
अरे ये तेरा दुपट्टा था, मुझे लगा कोई बेकार कपड़ा है तो मैंने सुखा दिए पापड़ इस पे।
मम्मी जी ज्यादा चालू ना बनो, मैनू ना सब पता है, तुसी जानबुझ के कीता है सब।
अरे मुझे क्या पता कि तेरे सारे दुपट्टे तेरी तरह ही बेकार हैं एकदम।
बेकार मेरा दुपट्टा नहीं, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾ ਮੋਤੀਆਬਿੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ਮੰਮੀ ਜੀ। ਜਾਓ ਜਾ ਕੇ ਜਲਦੀ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾ ਲਓ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਅੰਧੇ ਹੋ ਜਾਓ।
वक्त बीतता जाता है पर दोनों सास बहू के बीच की लड़ाई रुकती ही नहीं। ऐसे ही एक दिन देवयानी और अंबर घर का सामान लेने बाजार जाते हैं। वहां दो बाइक सवार गुंडे देवयानी का पर्स छीन कर भागते हैं। अंबर उनके पीछे भागती है और जल्दी से अपने दुपट्टे से पीछे बैठे लड़के के गले में फंदा बनाकर डाल देती है। दोनों गुंडे डिसबैलेंस होकर गिर जाते हैं और फिर अंबर और बाजार में मौजूद भीड़ जमकर उन गुंडों की पिटाई करती है। ये सब होता देख देवयानी को अपनी गलती का एहसास होता है। दोनों सास बहू बाजार से घर आ जाती हैं। तभी देवयानी अंबर से कहती है,
बहू मुझे माफ कर दे बेटा, मैंने हमेशा से तुझे तेरे पहनावों को लेकर रोका टोका, पर आज अगर तू और तेरा ये दुपट्टा ना होता तो पता नहीं क्या होता। बेटा मुझे माफ कर दे।
ओए होए मम्मी जी, कुछ ज्यादा ही नहीं हो गया? और ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਂ डांट भी मैनू बड़ी प्यारी लगती है।
दोनों सास बहू एक दूसरे को गले लगा लेती है। साथ ही देवयानी को समझ आ जाता है कि पहनावा चाहे कोई भी हो, इंसान के गुण और संस्कार उसकी असली पूंजी होते हैं। जिसके बाद सभी लोग मिलकर एक साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं। तो दोस्तों, कैसे लगी आपको हमारी ये सस्ते दुपट्टे वाली बहू? क्या आपके घर के आसपास भी है कोई ऐसी बहू जिसे इसी तरीके से दुपट्टे ओढ़ना बहुत पसंद हो? अगर हाँ, तो उसे ये वीडियो दिखाइए और हमें कमेंट करके बताइए। रिया एक बहुत ही प्यारी और समझदार लड़की थी और सबसे ज्यादा खूबसूरत थी उसकी मोटी मोटी आंखें। साथ ही वो अपनी आंखों पर बहुत ही सुंदर मस्कारा लगाया करती थी। वो कभी लेंथिंग मस्कारा, कभी हाई वॉल्यूम मस्कारा तो कभी कलरफुल मस्कारा लगाया करती थी। उसके परिवार में उसकी माँ सुधा और पापा मुकेश रहते थे। ऐसे ही एक दिन रिया टिप टॉप रेडी होकर गॉगल्स लगाकर सुपर मार्केट मॉल में शॉपिंग करने जाती है। रिया अपने ट्रॉली में सामान डालना शुरू करती है और जैसे ही वो जूस की बोतल उठाती है तभी एक विकी नाम का लड़का उसी बोतल को पकड़ता है और दोनों अपनी अपनी तरफ बोतल को खींचना शुरू कर देते हैं। और तभी रिया बोलती है,
हे you, ये मेरी बोतल है, छोड़ो इसे।
ओ हेलो, एक्सक्यूज मी, इसे पहले मैंने देखा था, तुम छोड़ो इसे, मैं क्यों छोड़ूं भला?
देखो दिमाग मत खराब करो मेरा, ये मेरी बोतल है, मैंने पहले पकड़ी थी, समझे तुम?
हद है मैडम जी, पहले मैंने देखा और उठाया भी मैंने है। ओके?
मतलब मानोगे नहीं तुम?
रिया जैसे ही अपनी आंखों से गोगल्स हटाती है, विकी उसकी सुंदर आंखों को बस देखता ही रह जाता है। रिया लगातार बोलती रहती है पर वो उसका कोई जवाब नहीं देता और उसकी आंखों में खोया रहता है।
ओए लड़के, पागल वागल हो गए क्या? कुछ कह रही हूँ मैं, सुन भी रहे हो या नहीं?
वो मैं कह रहा था कि ये जूस आप ही रख लो, मुझे नहीं चाहिए।
क्या? अरे अभी तो तुम इतना बहस रहे थे, एकदम से क्या हो गया?
प्लीज़ मेरे मिसबिहेव के लिए सॉरी, आप यह जूस रख लो।
क्या बात है, अच्छा हुआ जो तुमने अपनी गलती मान ली, नहीं तो मैं मैनेजर को बुलाने वाली थी।
जी वैसे एक बात कहना चाहता हूँ आपसे।
जी कहिए।
आप बहुत ही ज़्यादा प्रीटी हैं और आपने जिस तरीके से अपनी पलकों पर मस्कारा लगाया है वो तो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है।
Thank you. वैसे तुम्हारा नाम क्या है?
मेरा नाम विक्की सिंघाल है, बिजनेस के काम से आया हूँ यहाँ। यह लीजिए मेरा कार्ड, कभी एक अच्छे दोस्त की कमी महसूस हो तो बात कर लेना।
ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं। रिया और विकी आपस में बात करना शुरू कर देते हैं। दोनों कभी कॉल पर तो कभी देर तक चैटिंग किया करते थे। दिन बीतते हैं, दोनों ही एक दूसरे को अपना दिल दे बैठते हैं। ऐसे ही एक शाम विकी अपने दिल की बात बताने के लिए रिया को एक कैंडल लाइट डिनर पर ले जाता है और दोनों वहां पर मिलते हैं।
रिया, आज तुम बहुत प्यारी लग रही हो।
Thank you Vicky. Wow, ये जगह कितनी प्यारी है, बट इतनी स्पेशल जगह पर तुम मुझे क्यों लेकर आए हो?
क्योंकि तुम इतनी स्पेशल जो हो, और आज ना मुझे तुमसे अपने दिल की बात कहनी है।
हाँ बोलो ना, क्या है तुम्हारे दिल में?
रिया, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मुझे तुमसे लव एट फर्स्ट साइट वाला प्यार हो गया है।
हाँ विकी, मैं भी तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और तुमसे शादी भी करना चाहती हूँ।
दोनों एक दूसरे को प्यार से गले लगा लेते हैं, साथ ही अपने इस रिश्ते के बारे में घर वालों को भी बता देते हैं। कुछ ही दिनों बाद उनके घर वाले दोनों की शादी करवा देते हैं। शादी के बाद रिया एक अच्छी बहू की तरह अपने ससुराल की सारी जिम्मेदारियां अच्छे से संभाल लेती है, पर उसका मस्कारा लगाने का क्रेज कम नहीं होता।
वो कभी ग्रीन, कभी ब्लू तो कभी ग्लिटरी सिल्वर कलर का मस्कारा लगाया करती थी। ये सब देखकर रिया की सास उर्मिला को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता था। ऐसे ही एक दिन,
अरे ये जो रोज रोज आंखों पर अलग अलग रंग लगाती है, क्या मजा आता है तुझे ये सब करने में? बंदरिया जैसी शकल बनाकर बैठ जाती है रोज।
क्या कहा माँ जी, बंदरिया? आपको मैं किस एंगल से बंदरिया दिखती हूँ?
ज्यादा ना चिल्ला कर बात मत कर, बहरी नहीं हूँ मैं, खामखा बस पैसों में आग लगाती रहती है।
पैसे में ही लगाई है ना, घर में तो नहीं लगाई।
अरे तेरा बस चले तो तू घर में आग लगा दे।
वक्त बीतता जाता है और आए दिन रिया और उर्मिला में बहस होती रहती है। ऐसे ही एक दिन रिया मार्केट जाती है। वो सब्जियां खरीद कर घर आ ही रही होती है कि तभी एक ब्यूटी प्रोडक्ट की दुकान पर बाहर ही ब्यूटी प्रोडक्ट्स की सेल लगी होती है। रिया वहां से ढेर सारे सस्ते मस्कारास खरीद लाती है और उनका यूज करना शुरू कर देती है। ऐसे ही एक दिन वो सस्ता मस्कारा लगाकर घर का काम कर रही होती है और उसकी आंखों में बहुत ही ज्यादा जलन होने लगती है, जिसकी वजह से वो अपनी आंखों को मसलना शुरू कर देती है और थोड़े ही समय बाद उसकी आंखें लाल हो जाती हैं। ऐसे ही एक दिन रिया अपनी आंखों पर मस्कारा लगाती है और उसकी आंखों में फिर से बहुत ज्यादा जलन होना शुरू हो जाती है और वो दोनों हाथों से अपनी आंखों को मसलना शुरू कर देती है। वो अपनी आंखों में ठंडे पानी के छींटे मारती है पर उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता और धीरे धीरे उसे सब कुछ धुंधला दिखने लगता है। वो चिल्लाती हुई अपनी सास को आवाज लगाती है।
माँ जी, माँ जी, मुझे कुछ दिख नहीं रहा, मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा रहा है। माँ जी, माँ जी प्लीज जल्दी आइए, मुझे डॉक्टर के पास ले चलिए। ये क्या हो रहा है, मुझे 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 कुछ दिखाई नहीं दे रहा।
उर्मिला जल्दी से अपनी बहू को हॉस्पिटल ले जाती है, जहां डॉक्टर रिया के बहुत सारे आई टेस्ट करते हैं। जैसे ही विकी को भी इस बारे में पता चलता है, वो जल्दी से हॉस्पिटल आ जाता है और डॉक्टर से बात करता है।
डॉक्टर, क्या हुआ मेरी वाइफ को? वो ठीक तो है ना?
जी, आपकी वाइफ अब देख नहीं पाएगी।
क्या?
नहीं डॉक्टर, ऐसा नहीं हो सकता। और यह सब ऐसे अचानक कैसे हो गया?
जी हो सकता है आपकी वाइफ ने एक्सपायरी प्रोडक्ट यूज़ किए हों, जैसे मस्कारा, काजल वाजल, ये सब ही। और जी हाँ, हमने टेस्ट में देखा है कि उनकी आइज़ में इन्फेक्शन हो गया है और वो अब ठीक होना मुश्किल है, जिसकी वजह से इनकी आंखें खराब हो गई हैं।
कुछ देर बाद रिया होश में आ जाती है तो उसे पता चलता है कि वो अब कभी देख नहीं पाएगी और उसे अपनी गलती पर बहुत ही ज्यादा पछतावा होता है।
विक्की, माँ जी मुझे माफ कर दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। अपने शौक के चलते मैंने बाजार से सस्ता सस्ता मस्कारा खरीद लिया, जिससे मेरी आंखों में जलन भी हुई, पर मैंने उसे इग्नोर किया और उसे लगाती रही और अपनी आंखों की रोशनी खो बैठी। मुझे माफ कर दीजिए प्लीज। <laughs>
रिया, तुम रो मत, मैं तुम्हारे पास हमेशा रहूंगा और तुम्हारा साथ भी दूंगा, और अब से मैं तुम्हारी आंखें बनूंगा।
हाँ बहू, तो चिंता मत कर, हम सब तेरे साथ हैं।
इस तरह अपनी आंखों की रोशनी गंवाने के बाद रिया को ये समझ आ जाता है कि अगर कोई हमें कुछ कहता है तो हमारे भले के लिए ही कहता है, इसलिए बड़ों की बातों को मानना चाहिए। विकी और उर्मिला मिलकर रिया का बहुत ख्याल रखते हैं और धीरे धीरे रिया अपनी इस नई जिंदगी में ढलना शुरू कर देती है, जिसके बाद सभी एक साथ मिलकर खुशी खुशी रहना शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये सस्ते मस्कारा वाली बहू? क्या आपके घर के आसपास भी है कोई ऐसी बहू जो इसी तरीके से सस्ते प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करती हो? अगर हाँ, तो उसे ये वीडियो दिखाइए और हमें कमेंट करके बताइए। नितारा एक बहुत ही गुणवान लड़की थी। वो दिल्ली के कनॉट प्लेस में अपने परिवार के साथ रहा करती थी। उसके परिवार में सिर्फ उसके पिता अनुज सिंह ही थे, क्योंकि उसकी मां का देहांत पहले ही हो गया था। नितारा हमेशा से ही खुद का बिजनेस करना चाहती थी, लेकिन घर की आर्थिक हालत ठीक ना होने की वजह से वो हमेशा पीछे रह जाती थी। ऐसे ही वक्त बीतता जाता है और एक दिन वो अपनी सहेली निकिता के साथ चांदनी चौक मार्केट जाती है और वो वहां से अपने लिए बहुत ही सस्ते सस्ते सूट ले लेती है, जिसके बाद निकिता उससे कहती है,
यार नितारा, एक बात तो माननी पड़ेगी, तू चाहे जितना मर्जी सस्ता सूट पहन ले, लगती एकदम पटाखा है। हट पागल। यार मैं क्या सोच रही थी, जब ये हम जैसे ग्राहकों को इतने सस्ते में सूट बेचते हैं तो इनको कितना सस्ता मिलता होगा ये सब।
वो तो है, लेकिन छोड़ ना, हमें क्या करना?
करना तो बहुत कुछ है।
क्या? अब कुछ भी तो नहीं।
ऐसे ही दोनों घर आ जाती हैं। नितारा रात को अपने बिजनेस के बारे में ही सोचते सोचते सो जाती है और सुबह उसके पिता अनुज उसे जगाने आते हैं।
गुड़िया उठ जा, देख तेरी दोस्त निकिता आई है।
इतने सुबह सुबह?
<laughs> अरे मजाक कर रहा था।
पापा आप भी ना।
अच्छा सुन, नीचे आ, तुझसे कुछ बात करनी है।
ठीक है पापा।
नितारा फ्रेश होकर नीचे आती है और अपने पापा से कहती है।
हाँ जी पापा बोलिए, क्या बात करनी है आपको?
मैं ये बोल रहा था कि मेरी जो छोटी सी गुड़िया थी ना, अब वो बहुत बड़ी हो गई है।
अच्छा तो फिर?
मैं अपनी गुड़िया के लिए उसका गुड्डा ढूंढना चाह रहा था। हाँ, अगर गुड़िया का पहले से कोई गुड्डा हो तो मुझे कोई दिक्कत ही नहीं है। गुड़िया बता सकती है अपने पापा को।
पापा आप भी ना, कुछ भी।
बता जल्दी, शर्मा मत, कोई है क्या?
नहीं पापा, मुझे पहले अपना बिजनेस करना है, उसके बाद कोई शादी या कोई गुड्डा, ठीक है?
अरे नहीं मेरी गुड़िया, देख मैं बीमार रहता हूँ, कब मेरा बुलावा आ जाए कुछ पता नहीं है। इससे पहले तेरे हाथ पीले कर दूं, बस यही मेरी इच्छा है।
ऐसा मत बोलिए पापा, मैं पहले आपको इंडिया से बाहर विदेश में ले जाना चाहती हूँ, घुमाना चाहती हूँ, फिराना चाहती हूँ, फिर करेंगे ना शादी आराम से।
मेरी गुड़िया।
पापा मुझे आपसे कुछ कहना है।
बोल गुड़िया।
पापा आप तो जानते हैं ना कि मुझे अपना बिजनेस करने का कितना शौक है।
हाँ हाँ।
पापा मैं सोच रही थी मार्केट से सस्ते सूट लाकर उनका बिजनेस शुरू कर दूं।
अच्छा तो है।
पापा शुरुआत थोड़े से ही करूंगी, फिर बढ़ाऊंगी धीरे धीरे।
चल ठीक है।
ऐसे ही कुछ दिन बाद नितारा चांदनी चौक से कुछ सस्ते दामों पर सूट ले आती है और वो एक छोटी सी शॉप खोलती है, अनुज गारमेंट्स नाम की, जहां वो सस्ते सूट बेचा करती। ऐसे ही समय बीतता रहता है, लेकिन काम ना चल पाने की वजह से वो अक्सर परेशान रहा करती कि तभी उसके पापा उससे कहते हैं।
क्या हुआ गुड़िया?
कुछ नहीं पापा,
अरे बोल, क्या हुआ?
वो मेरा काम ही नहीं चल रहा।
बेटा तू आज के जमाने की पढ़ी लिखी लड़की है, तू अपने इस काम को बस इस छोटी सी दुकान तक मत रख, इसे और बढ़ाकर आगे निकल, फिर सब ठीक हो जाएगा।
अनुज के समझाने पर नितारा को बात समझ आ जाती है और वो अपने काम को एक नया मोड़ देती है। अब वो अपना ऑनलाइन बिजनेस करना शुरू कर देती है। फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, यूट्यूब, हर जगह पर वो सस्ते सूटों को सेल करना शुरू कर देती है। यहाँ तक कि वो होम डिलीवरी भी देने लगती है।
धीरे धीरे उसका काम रफ्तार पकड़ने लगता है और उसके सूट्स की डिमांड बढ़ जाती है। साथ ही उसका खूब नाम भी होता है। ऐसे ही कुछ दिनों बाद वो एक विदेशी ऐप जिलिंगो में अपनी कंपनी का नाम रजिस्टर करवाती है और अब वो विदेश में भी अपने सूट बेचना शुरू कर देती है। इंडिया की तरह विदेश में भी उसका काम खूब तरक्की करता है। ऐसे ही नितारा अपने पापा से कहती है,
पापा, मैंने बोला था ना कि मैं आपको इंडिया के बाहर लेके जाऊंगी।
हाँ मेरी गुड़िया,
अब वो दिन आ गया है पापा, हम दोनों मिलकर अपने सपनों की उड़ान भरेंगे। कल सारी पैकिंग कर लीजिएगा।
आज मुझे बहुत गर्व महसूस हो रहा है तुझ पर।
पापा, मैं आज जो भी बन पाई हूँ, जितना भी कर पाई हूँ, सब आपसे ही है। मैं दुनिया की सबसे लकी बेटी हूँ जिसे आप जैसे पापा मिले। I love you so much पापा।
I love you to मेरी बेटी, हमेशा ऐसे ही खुश रहो।
नितारा अपने पिता को London, Paris, New York, Australia, Malaysia जैसी जगहों पर घुमाती है। वो लोग खूब एंजॉय करते हैं। वक्त बीतता जाता है। अर्जुन को अब अपनी बेटी की चिंता सताने लगती है। ऐसे ही एक दिन वो अमेरिका में बिजनेस इवेंट अटेंड करने जाती है, जहां वो एक बहुत ही प्यारे इंडियन लुक में रेडी होकर जाती है। उसी इवेंट में एक गौरिश नाम का लड़का होता है जो नितारा को देखता और बस देखता ही रह जाता है। वो उसकी खूबसूरती और सादगी देखकर उसे अपना दिल दे बैठता है और उसके पास जाकर बोलता है।
आप इंडिया से हो?
हाँ जी, मैं इंडिया से हूँ।
जी यस, मैं भी इंडिया से हूँ। यहाँ पढ़ाई के लिए आया था, फिर जॉब करने लगा और अब <laughs> यहीं का हो गया हूँ। कभी कभी इंडिया जाता हूँ।
ओ, ये बात है। वैसे मैं यहाँ इवेंट अटेंड करने आई हूँ।
वैसे एक बात कहूँ आपसे,
जी कहिए।
आप इस इंडियन लुक में बहुत ही कमाल की लग रही हैं। सच में आपसे ज़्यादा ब्यूटीफुल लेडी मैंने आज तक नहीं देखी।
जी thank you so much.
Nitara और गिरीश एक साथ वो इवेंट एंजॉय करते हैं और फिर साथ में लंच भी करते हैं। दोनों में अच्छी दोस्ती हो जाती है और दोनों की बातों और मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो जाता है। साथ ही दोनों एक दूसरे को अपना दिल दे बैठते हैं। कुछ ही समय बाद वो सभी लोग इंडिया वापस आ जाते हैं और गिरीश नितारा को मिलने एक कैफे में बुलाता है। साथ ही उससे कहता है,
हे नितारा, कैसी हो तुम?
मैं तो ठीक हूँ, तुम बताओ।
यार मुझे ना कुछ बोलना है तुमसे।
हाँ बोलो।
क्या तुम मुझसे शादी करोगी?
क्या सीधा वाइफ बनने के लिए बोल दिया? अरे गर्लफ्रेंड बनने के लिए भी नहीं पूछा।
<laughs> गर्लफ्रेंड नहीं, वाइफ बनाना चाहता हूँ तुम्हें।
शादी अभी नहीं।
क्यों? अरे तुम ये मत सोचना कि शादी के बाद मैं तुम्हारा ये सस्ते सूट का काम बंद करवा दूंगा। तुम शादी के बाद भी अपना काम कर सकती हो, मेरी सस्ती सूट वाली बहू। <laughs>
अच्छा जी, फिर ठीक है।
ऐसे ही दोनों अपने घर आ जाते हैं और अपने अपने घर वालों को अपने रिश्ते के बारे में सब बता देते हैं। दोनों के घर वाले आपसी रजामंदी से उनकी शादी बड़े ही धूमधाम से करवा देते हैं। ऐसे ही समय बीतता जाता है और नितारा ससुराल की सभी जिम्मेदारियां बहुत ही अच्छे से संभाल लेती है और सभी लोग अपने सस्ते सूट वाली बहू के साथ मिलकर खुशी खुशी रहने लगते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये सस्ते सूट वाली बहू? क्या आपके घर के आसपास भी है कोई ऐसी बहू जो इसी तरीके से सस्ते सूट पहना करती हो और उन्हें बेचा भी करती हो? अगर हाँ, तो जल्दी से उसे ये वीडियो दिखाइए और हमें कमेंट करके बताइए।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।